गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज के करंट अफेयर के साथ मैं हाजिर हूँ। पहला क्वेश्चन है, कूनो राष्ट्रीय उद्यान चर्चा में है। सबसे पहले बात ये कहाँ पे है तो याद रखिए कूनो राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में है। और बात करें कूनो राष्ट्रीय उद्यान की तो क्यों चर्चा में है, क्योंकि अभी हाल ही में नामीबिया से नामीबिया से आठ चीता को लाया गया है और यहाँ छोड़ा गया, क्योंकि भारत जो है उन्नीस सौ बावन में ये कह दिया गया था कि भारत में चीता नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। तो अभी हाल ही में नामीबिया से आठ चीता आए हैं और इसको कहाँ छोड़ा गया, कूनो राष्ट्रीय उद्यान में छोड़ा गया है, इसलिए चर्चा का विषय है। अगर पूछे चीता की बात करें तो ये सबसे तेज़ दौड़ने वाला जानवर है, सबसे तेज़ दौड़ने वाला जानवर है ये, ठीक है। याद रखिएगा दुनिया में कुल सात हज़ार चीते हैं, आंकड़े के अनुसार दुनिया में टोटल सात हज़ार चीता है। तो ये कोनो राष्ट्रीय उद्यान चर्चा में क्यों था, ये आपको हमने समझाया। आइए एक रिपोर्ट की बात करते हैं। बाघ उसी के एक प्रजाति है, बाघ गणना रिपोर्ट 2018-2019 में रिपोर्ट आया है, चार साल बाद आएगा, 22 का आखिरी में आएगा, 23 में हम लोग पढ़ेंगे इसको, लेकिन तब तक एग्जाम में यही बार बार आ रहा है। बाघ रिपोर्ट 2018-19 में प्रकाशित है। तो अगर आपसे पूछे भारत में कुल कितने बाघ हैं तो दो हज़ार नौ सौ सड़सठ बाघ हैं। सबसे ज़्यादा बाघ कहाँ पे हैं तो याद रखिएगा मध्य प्रदेश में 526 है, दूसरे पे कर्नाटक है 524 है, तीसरे पे उत्तराखंड है 442 है, चौथे पे यूपी है 173 है। ये बाघों की रिपोर्ट है, और भी है, बिहार में 31 है, उनकी बात बाद में। और 2014 में जब रिपोर्ट आया था और 2018 के बीच जब रिपोर्ट आया है तो इनके बीच में बाघों की संख्या में 33% की वृद्धि हुई है, ठीक है। अगर आपसे पूछे टाइगर प्रोजेक्ट कब शुरू किया गया था, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। टाइगर प्रोजेक्ट कब भारत में शुरू किया गया जिससे टाइगर की सुरक्षा किया जाए, उन्नीस सौ तिहत्तर में टाइगर प्रोजेक्ट की क्या की गई शुरुआत। अगर पूछे सबसे ज़्यादा बाघ किस नेशनल पार्क में है, किस टाइगर रिजर्व में, तो याद रखिएगा सर्वाधिक जो आपके टाइगर हैं जिम कार्बेट में है। जिम कार्बेट में कितना है, 231। और जिम कार्बेट नेशनल पार्क कहाँ पे है तो याद रखिएगा उत्तराखंड में है, उत्तराखंड में है, ठीक है। तो ये रहा आज का पहला क्वेश्चन। आइए दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। एक दो क्वेश्चन और बात कर लेते हैं इसी में। अभी हाल ही में गुरु घासीदास भारत का सबसे आखिरी में टाइगर रिजर्व घोषित किया गया। गुरु घासीदास टाइगर रिजर्व कहाँ पे है तो याद रखिएगा छत्तीसगढ़ में है। और ये छत्तीसगढ़ में है, किस नंबर का है, तिरपनवें नंबर का टाइगर रिजर्व है। तो आज के लिए पहले क्वेश्चन में इतना सा। आइए दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
दूसरा क्वेश्चन क्या कर रहा है, भारत का पहला डिजिटल सिटी कौन बना? तो याद रखिएगा डिजिटल सिटी बना है आपका इंदौर। इंदौर मध्य प्रदेश की राजधानी है, मध्य प्रदेश की राजधानी इंदौर है। ये भारत का पहला डिजिटल सिटी बना है। इसमें क्या होगा डिजिटल सिटी में, ये होगा कि हर एक आदमी का एक यूनिक कोड होगा, वो कोड डाल करके नेट पे आप उस आदमी का लोकेशन पता कर सकते हैं। बात समझ में आई? तो याद रखिएगा डिजिटल सिटी बना है आपका इंदौर। और बात करें मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है, भोपाल, सॉरी मध्य प्रदेश की राजधानी इंदौर है। और बात करें इसके सीएम कौन है, शिवराज सिंह चौहान है, सिंह चौहान है। और बात किया जाए इंदौर की बात करें तो इंदौर की बात किया जाए तो यहीं से आपकी लता मंगेशकर बिलोंग करती थी, अब है नहीं वो, लता मंगेशकर यहीं की हैं। और लता मंगेशकर को क्या कहा जाता है, स्वर कोकिला कहा जाता है। आइए मध्य प्रदेश की पूरा चर्चा हम लोग कर लेते हैं। लता मंगेशकर को स्वर कोकिला कहा जाता था और यहीं से बिलोंग करते थे मध्य प्रदेश से डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भी यहीं से बिलोंग करते थे, मऊ मध्य प्रदेश से। और यही जो है प्रारूप समिति के अध्यक्ष भी थे, जो कल के ग्रुप डी में क्वेश्चन आ चुका था कि बताइए प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे, तो याद रखिएगा ये डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं। और बात करें और अनुच्छेद 32 को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान की क्या कहा है, आत्मा कहा है। ये भी क्वेश्चन बार बार पूछा जा रहा है। तो संविधान की आत्मा अनुच्छेद 32 को किसने कहा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने। और इनको 1990 में क्या मिला था, भारत रत्न मिला था, ये भी याद रखिएगा। किनको, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को भारत रत्न मिला है। और बात करें डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बारे में तो इनकी जो समाधि स्थल है वो कहाँ पे है, तो याद रखिएगा चैत्रा भूमि में है। चैत्रा भूमि समाधि स्थल को कहा जाता है। और यहाँ से कुछ और लोगों की बात करें जैसे तानसेन जी, तानसेन इंपॉर्टेंट है। तानसेन की बात करें, तानसेन समारोह भी यहीं तानसेन यहीं के थे। तो तानसेन समारोह कहाँ मनाया जाता है, मध्य प्रदेश में, ग्वालियर में। और इनका नाम क्या था तानसेन का, तो याद रखिएगा राम तनु पांडे इनका उपनाम है तानसेन का। और ये अकबर के दरबार में रहते थे, ठीक है, अकबर के दरबार में। और ये ध्रुपद गायक थे, ध्रुपद गायक शैली के गायक थे ये ध्रुपद के, ठीक है। आइए और बात करते हैं तो खजुराहो मंदिर कहाँ पे है, ये भी बहुत बार आया है। खजुराहो मंदिर कहाँ पे है, तो खजुराहो मंदिर जो है ये भी आपके मध्य प्रदेश में है। किसने बनवाया था खजुराहो मंदिर, चंदेल शासक ने बनवाया था। किस शैली में, पंचायतन शैली में, इम्पोर्टेंट है ये। और इसी मंदिर के अंदर कंदरिया महादेव मंदिर है। कंदरिया महादेव मंदिर पूछा जाए कहाँ पे, कंदरिया महादेव मंदिर कहाँ पे है, तो याद रखिएगा वो भी यहीं पर मध्य प्रदेश खजुराहो मंदिर के अंदर है।
ठीक है। और अगर आपसे बात किया जाए महाकालेश्वर, महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग कहाँ पर है? महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग कहाँ पे है? तो याद रखिएगा ये भी उज्जैन मध्य प्रदेश में है, उज्जैन मध्य प्रदेश में है। और अगर आपसे बात किया जाए मध्य प्रदेश के बारे में तो नेशनल पार्क की बात कर लेते हैं, आइए। तो यहाँ पर कान्हा नेशनल पार्क है। कान्हा नेशनल पार्क पूछा जाए कहाँ पे है? यहीं पे। पन्ना नेशनल पार्क कहाँ पे? यहीं पे है। पेंच नेशनल पार्क कहाँ पे है? यहीं पे है। सर्वाधिक नेशनल पार्क पूछे किस राज्य में है तो सर्वाधिक नेशनल पार्क भी मध्य प्रदेश है। टाइगर स्टेट किसे कहते हैं? मध्य प्रदेश को कहते हैं टाइगर स्टेट। टाइगर स्टेट अगर पूछे तो किसे कहा जाता है? मध्य प्रदेश को। सबसे ज़्यादा सर्वाधिक वन कहाँ पे है? तो याद रखिएगा सर्वाधिक वन भी मध्य प्रदेश में है। तो ये रहा आज का दूसरा क्वेश्चन। आइए तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। एक क्वेश्चन ऊपर वाले क्वेश्चन में हम जोड़ सकते हैं कि भारत का सर्वश्रेष्ठ चिड़ियाघर कौन सा बना है। अभी लेटेस्ट क्वेश्चन, तो भारत का सर्वश्रेष्ठ चिड़ियाघर कौन सा है? तो याद रखिएगा दार्जिलिंग का चिड़ियाघर याद इंपॉर्टेंट है, ये भारत का सर्वश्रेष्ठ चिड़ियाघर है दार्जिलिंग चिड़ियाघर, ठीक है, असम में, आपके असम में है दार्जिलिंग, सॉरी असम कह रहे हैं, पश्चिम बंगाल में। आइए कुछ और बात करते हैं तीसरे क्वेश्चन की ओर। तीसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, विश्व चैंपियनशिप में दो पदक किस खिलाड़ी ने जीता? तो विश्व चैंपियनशिप में दो पदक जीतने वाले खिलाड़ी हैं विनेश फोगाट, और ये कुश्ती से संबंधित है जिसे रेसलिंग कहा जाता है इंग्लिश में। तो विश्व चैंपियनशिप अगर पूछा जाए कहाँ पे हो रहा है तो याद रखिएगा सर्बिया बेलग्रेड में हो रहा है, सर्बिया बेलग्रेड में हो रहा है, ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कि विश्व चैंपियनशिप कहाँ पे हुआ तो सर्बिया बेलग्रेड में। और विनेश जो फोगाट हैं ये कितने किलो की हैं? तिरपन किलो वर्ग में इन्होंने क्या जीता है? कांस्य पदक जीता है इसमें, ठीक है। और 2022 के राष्ट्रमंडल खेल में ये स्वर्ण पदक जीती हैं। 2022 के जो कॉमनवेल्थ गेम हुआ है, राष्ट्रमंडल खेल जो हुआ है, इसमें क्या जीती हैं? ये स्वर्ण पदक जीती हैं। कौन? विनेश फोगाट जी। आइए और बात करते हैं कुछ खिलाड़ियों के उपनाम की बात कर लेते हैं। तो हरियाणा हरिकेन किसे कहा जाता है? इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जामों में आ चुका है। तो हरियाणा हरिकेन किसे कहा जाता है? तो इम्पोर्टेंट है, कपिल देव को हरियाणा हरिकेन कहा जाता है। और इनकी एक आत्मकथा है, आत्मकथा इनकी पूछी जाती है, तो नाम है straight S T R A I G T, straight from the heart, straight from the heart, H E A R T, straight from the heart, ये इनकी आत्मकथा है। इनकी एक बुक भी है कपिल देव की, आइए उसकी भी चर्चा कर लेते हैं। Cricket C R I C K T, cricket my style, cricket my style इनकी जो है ये आत्म, इनकी बुक है, आत्मकथा ऊपर है, straight from the heart. Master blaster किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा इनका मास्टर ब्लास्टर है सचिन तेंदुलकर को कहा जाता है। सचिन तेंदुलकर को मास्टर ब्लास्टर कहा जाता है, ये इंपॉर्टेंट है। आइए और बात किया जाए मास्टर ब्लास्टर, इनको और क्या नाम से कहा जाता है? मैराथन, मैराथन मैन कहा जाता है। किसे? सचिन तेंदुलकर को मैराथन मैन भी कहा जाता है। बॉम्बे बॉम्बर कहा जाता है। बॉम्बे बॉम्बर भी सचिन तेंदुलकर को कहा जाता है। इनकी जो है किताब का नाम, आत्मकथा का नाम पूछ ले तो बताना playing it my way, playing it my way, ये इनकी क्या है? आत्मकथा है। ठीक है। लिटिल मास्टर किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा सुनील गावस्कर को क्या कहा जाता है? लिटिल मास्टर कहा जाता है। इनकी किताब का नाम है सन्नी डेज, सन्नी डेज इनकी बुक का नाम है सन्नी डेज। आइए आगे बात करते हैं, हॉकी का जादूगर किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा मेजर ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर कहा जाता है। इनका जन्म उनतीस अगस्त को हुआ था, इसीलिए उनतीस अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। अभी हाल ही में आपके राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम भी बदल के क्या रखा गया है? ये मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। आगे बात करते हैं, ढींग एक्सप्रेस किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा हिमा दास को ढींग एक्सप्रेस कहा जाता है। हिमा दास को ढींग एक्सप्रेस कहा जाता है। कहाँ की हैं? असम की हैं। फ्लाइंग सिख किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा फ्लाइंग सिख किसे कहा जाता है? आपको भाग मिल्खा भाग देखे होंगे तो मिल्खा सिंह को फ्लाइंग सिख कहा जाता है, मिल्खा सिंह को। उड़न परी किसे कहा जाता है अगर आपसे पूछे तो याद रखिएगा पीटी उषा को उड़न परी कहा जाता है। इनको पीटी उषा को और इनको क्या कहा जाता है याद रखिए गोल्डन गर्ल भी कहा जाता है, गोल्डन गर्ल भी कहा जाता है। गोल्डन गर्ल तो देख लिए, गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा को कहा जाता है, ये भी आप याद रखिएगा। सुपर मॉम किसे कहा जाता है? सुपर मॉम मैरी कॉम को कहा जाता है, मैरी कॉम को सुपर मॉम कहा जाता है, ये इंपॉर्टेंट है। और जो मैरी कॉम है ये छः बार लगातार मुक्केबाजी विश्व विजेता रही हैं, छः बार विश्व विजेता रही हैं मुक्केबाजी की, एनटीपीसी में आया था। आगे बात करें लाइटिंग किड किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा विश्वनाथ आनंद को लाइटिंग किड कहा जाता है। विश्वनाथ आनंद को लाइटिंग किड कहा जाता है, जो शतरंज से संबंधित है। ये रहा आज का दूसरा क्वेश्चन। आइए तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, जिस तीसरा क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। मिशन अमृत सरोवर को लागू करने वाला पहला रा-, माने लागू तो हो चुका है, इसको अच्छे से सुचारू रूप से कौन लागू किया, इसमें पहला राज्य फर्स्ट पे कौन सा आया? तो याद रखिएगा जो पहला राज्य है नाम है इसका उत्तर प्रदेश। दूसरे राज्य की बात करें तो याद रखिएगा मध्य प्रदेश, और तीसरे नंबर पे आया है कौन सा? जम्मू कश्मीर।
मिशन अमृतसर सरोवर क्या है, याद रखिएगा, मिशन अमृत सरोवर का लक्ष्य, आपका लक्ष्य है जल निकायों का निर्माण करना, छोटे-छोटे जल निकाय, जल निकाय का निर्माण करना प्लस उसकी मरम्मत करवाना, ये इसका लक्ष्य है। अगर पूछे इसकी शुरुआत कब हुई थी, कब लॉन्च किया गया, 24 अप्रैल 2022 को मिशन अमृत सरोवर को लागू किया गया था। वर्षा के जल, किसी अन्य जल को क्या करना, सुचारू रूप से उसको अच्छे से रखना, उसको बर्बाद नहीं होना देना, क्योंकि भारत में मह, अब क्योंकि विश्व में केवल 4% से कम पीने योग्य पानी है, इसीलिए पानी को बचाने के लिए मिशन अमृत सरोवर लागू किया गया। आगे बात करें, अगर हम आगे बात किया जाए तो ये यूपी की बात हुई है तो यूपी के बारे में जान लेते हैं। यूपी के मुख्यमंत्री तो पता ही होगा, यूपी के जो मुख्यमंत्री हैं श्री योगी आदित्यनाथ जी हैं। और बात किया जाए उत्तर प्रदेश के बारे में कुछ और चर्चा करें तो उत्तर प्रदेश की बात करें तो याद रखिएगा भारत का पहला, भारत का पहला नाइट सफारी पार्क, भारत का पहला नाइट सफारी पार्क कहाँ खुला है, तो मोस्ट इम्पोर्टेंट है उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में भारत का पहला नाइट सफारी पार्क खुला। आगे बात करें एजुकेशन टाउनशिप बनाने, एजु, एजुकेशन टाउनशिप कौन सा राज्य बनाएगा, एजुकेशन टाउनशिप बनाने वाला पहला राज्य कौन सा है, आपका खुद यूपी है। अगर बात करें मदरसा में ऐसा कौन सा राज्य है जो मदरसा में सुबह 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 राष्ट्रीय राष्ट्रगान अनिवार्य कर दिया, तो याद रखिएगा उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश है। मदरसा में अब सुबह सुबह क्या किया जाएगा, राष्ट्रगान गाया जाएगा। ये रहा आपके उत्तर प्रदेश की कुछ खास बातें। उत्तर प्रदेश की राजधानी पता है। उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा राज्यसभा की सीटें हैं, कितनी हैं, 31 हैं। विधान परिषद की कितनी सीटें हैं, 100 सीटें हैं। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और सबसे ज़्यादा विधानसभा की भी सीटें हैं, 403 सीटें विधानसभा की हैं। लोकसभा की कितनी सीटें हैं, तो याद रखिएगा 80 सीटें लोकसभा की हैं। उत्तर प्रदेश की बात करें तो जनसंख्या के मामले में सबसे एक है, ये भी आपको पता होगा। तो चलिए ये रहा आज का तीसरा क्वेश्चन, सॉरी चौथा क्वेश्चन। आइए पांचवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पांचवा क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, पांचवा क्वेश्चन ये है।
पांचवा क्वेश्चन है, कौन सा राज्य प्रत्येक वर्ष 200 लोगों को, प्रत्येक वर्ष 200 लोगों को प्रत्येक वर्ष रामेश्वरम टू काशी दर्शन कराएगा? तो आपके सामने है तमिलनाडु। याद रखिएगा, रामेश्वरम से काशी तक, काशी विश्वनाथ मंदिर तक दर्शन कराएगा। याद रखिएगा, ये राज्य है तमिलनाडु, 200 लोगों को प्रत्येक वर्ष। आइए तमिलनाडु की बात करें। तमिलनाडु के जो सीएम हैं, नाम है एम के स्टालिन। तमिलनाडु के जो सीएम हैं इनका नाम है एम के स्टालिन। तमिलनाडु के जो राज्यपाल हैं आर्यन रवि हैं, आर्यन रवि यहाँ के राज्यपाल हैं। तमिलनाडु की बात करें तो तमिलनाडु के सरकार ने अभी हाल ही में मुफ्त मुफ्त नाश्ता योजना चालू किया है। सुबह सुबह एक से पाँच तक के बच्चों को मुफ्त में नाश्ता योजना देगा, ये इम्पोर्टेंट हो गया। सुबह जैसे बच्चे स्कूल पहुंचेंगे तो नाश्ता मिलेगा, फिर दोपहर में तो आपको पता है एमडीएम मिलता है, मिड डे मील योजना, जिसे आप लोग पोषण माह कहते हो, पीएम पोषण भी कहा गया है। आइए कुछ और चर्चा करते हैं। यहीं पे अभी पहला डुमगोंग डुगोंग संरक्षण रिजर्व बनेगा, संरक्षण रिजर्व बनेगा, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर पूछे तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य क्या है तो याद रखिएगा, पता होगा भरतनाट्यम आपके तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य है। तो टोटल शास्त्रीय नृत्य पूछे कितना है भारत में, तो याद रखिएगा भारत में टोटल शास्त्रीय नृत्य कितने हैं, आठ है। लेकिन याद रखिएगा ये भारतीय मंत्रालय के अनुसार है, लेकिन अगर पूछा जाए नाटक कला अकादमी के अनुसार तो कितने हैं, तो याद रखिए नौ है। नौवां कौन सा इसमें आपका शामिल है, तो याद रखिएगा छऊ, ये असम का है, ठीक है। और बात किया जाए तो शास्त्रीय नृत्य आठ है। शास्त्रीय भाषा कितनी है अगर आपसे पूछे, जो बार बार ग्रुप डी में आ रहा है, तो छः शास्त्रीय भाषा है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और बात किया जाए कि आपके तमिलनाडु के तट को क्या कहा जाता है, तो तमिलनाडु के तट को क्या कहा जाता है, कोरोमंडल तट कहा जाता है। इसी मंडल पर पूरे भारत में ठंडी में वर्षा नहीं होती, लेकिन इसी मंडल पर ठंडी में क्या होती है, वर्षा होती है कोरोमंडल तट पर। और जो यहाँ वर्षा होती है, नमी कहाँ से धारण करती है, तो याद रखिएगा बंगाल की खाड़ी से नमी धारण करती है, बंगाल की खाड़ी से नमी धारण करती है और यहाँ पे क्या होता है, वर्षा होता है। ये रहा आज का हमारा पांचवा क्वेश्चन। आइए बढ़ते हैं छठवें क्वेश्चन की ओर। छठवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन मतलब यूजीसी के वर्तमान में अध्यक्ष कौन बने या वर्तमान में नए अध्यक्ष कौन बने हैं, ये क्वेश्चन आपके सामने है। तो इसके वर्तमान अध्यक्ष बने हैं यम जगदीश कुमार। कौन है ये यहाँ लिखा जाए, यम जगदीश कुमार, ये वर्तमान में यूजीसी के क्या हैं, अध्यक्ष हैं। आई इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और कुछ नियुक्ति लेटेस्ट में हुई है, उनकी भी चर्चा कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात करें एनसीईआरटी के कौन है, तो दिनेश प्रसाद सकलानी, दिनेश प्रसाद सकलानी ये एनसीईआरटी के हैं। द्रौपदी मुर्मू जो अभी आपको पता होगा भारत की ये राष्ट्रपति बनी है पंद्रहवें नंबर की, पहली आदिवासी राष्ट्रपति है। संथाल, संथाल जाति है, जनजाति है, उन्हीं की, उन्हीं से संबंधित है और ये राष्ट्रपति बनी है द्रौपदी मुर्मू जी, भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति। और बात करें कि द्रौपदी जो मुर्मू हैं ये इनके सचिव कौन बने हैं, ये क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा राजेश वर्मा ये बने हैं आपके क्या, द्रौपदी मुर्मू के सचिव। सी एस I R के निदेशक कौन बने हैं अगर आपसे पूछा जाए तो याद रखिएगा सी, पहली महिला बनी है इसलिए और इम्पोर्टेंट हो गया, नल्ला थम्बी, नल्ला थम्बी क्लाई से क्लाई सेल्वी, नल्ला थम्बी क्लाई सेल्वी ये पहला महिला है, याद रखिएगा, इम्पोर्टेंट है ये। और सी एस I R के अध्यक्ष अगर आपसे पूछे कौन होते हैं तो याद रखिएगा प्रधानमंत्री पीएम मोदी जी इस समय सी एस I R के अध्यक्ष हैं। डीआरडीओ की बात करें, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के इस समय वर्तमान अध्यक्ष कौन है तो याद रखिएगा doctor Samir, Samir V Kamat, doctor Samir V Kamat. और आपसे बात किया जाए डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी, उन्नीस सौ अट्ठावन में, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, दिल्ली में है। डीआरडीओ की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी, हेडक्वार्टर कहाँ है, दिल्ली। अगले क्वेश्चन, अगले पॉइंट की ओर बढ़ते हैं जो है CJI, chief justice of India, Bharat के वर्तमान में कौन है तो यू यू ललित हैं। यू यू ललित हैं जो रमना का स्थान लिए हैं, किस नंबर के बने हैं, उनचासवें नंबर के, ये भी पूछा जाता है। आपसे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की बात किया जाए जिसकी स्थापना हुई थी 9 जुलाई उन्नीस अट्ठारह सौ पचहत्तर में, ये बॉम्बे स्टॉक आपका स्टॉक एक्सचेंज जिसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं S S Mudra, S S Mudra वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं। आइए बात करते हैं के वी आई सी मतलब Khadi village and industrial commission, इसके अध्यक्ष की बात करें तो मनोज कुमार, मनोज कुमार इसके अध्यक्ष हैं, जिसकी स्थापना कब हुई थी याद रखिएगा उन्नीस सौ छप्पन में स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर पूछ ले वही अपनी नई दिल्ली है। दिल्ली के उपराज्यपाल कौन बने हैं, जो के वी आई सी के पहले अध्यक्ष थे वही दिल्ली के उपराज्यपाल बन चुके हैं, नाम है विनय कुमार सक्सेना। विनय कुमार सक्सेना दिल्ली के मुख्यमंत्री तो सबको पता है, अरविंद केजरीवाल साहब है। अंतर्राष्ट्रीय बॉक्सिंग एसोसिएशन की बात कर लेते हैं तो इसकी वर्तमान अध्यक्ष कौन है तो याद रखिएगा लवलीना लवलीना बोरगोहान ये वर्तमान में इसकी क्या है, अध्यक्ष हैं। और बात करें इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है तो लुसाने में है। लुसाने इसका हेडक्वार्टर है। लुसाने कहाँ है? स्विट्ज़रलैंड में। ये इम्पोर्टेंट लाइन है। नीति आयोग के सीईओ कौन वर्तमान में है पूछ लिया जाए तो याद रखिएगा परमेश्वरन अय्यर हैं। परमेश्वरन अय्यर वर्तमान में नीति आयोग के क्या हैं, सीईओ हैं। ठीक है, नीति आयोग की बात हो गई। आइए बात करते हैं इसरो की। नीति आयोग की स्थापना एक फरवरी एक जनवरी 2015 को ही है, याद रखिएगा। और इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? पीएम जी होते हैं नीति आयोग के अध्यक्ष। आइए और आगे बात करते हैं, इसरो की बात कर लेते हैं। सॉरी दिख नहीं रहा है, सॉरी, इसरो की बात कर लेते हैं। इसरो की बात किया जाए तो इसरो इसके अध्यक्ष कौन है तो याद रखिएगा डॉक्टर एस सोमनाथ इसरो के क्या हैं, अध्यक्ष हैं। और इसरो की स्थापना कब हुई थी तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को इसरो की क्या हुई थी, स्थापना। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है तो बंगलुरु इसरो का क्या है, हेडक्वार्टर है। भारत का सिटी विल्कन सिटी किसे कहते हैं, बंगलुरु को कहा जाता है। सीबीएसई के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है तो याद रखिएगा निधि निधि छिब्बर। निधि छिब्बर ये वर्तमान में इसके हैं। और सीबीएसई की स्थापना कब हुई थी, उन्नीस सौ उनतीस में इसकी सीबीएसई की स्थापना हुई थी। आज के करंट अफेयर में बस आज इतना सा। ये छह क्वेश्चन, इसके बेस पे जितने क्वेश्चन वर्तमान में बन सकते थे, वर्तमान में एग्जाम में आ रहे हैं, उन सभी को आपको हमने पढ़ाया। अगर आपको ये क्वेश्चन अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इसे सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।